बात उस सेमीफाइनल मैच की, जिसे सचिन के दम पर जीतकर भारत ने आखिरी बार वर्ल्ड कप फाइनल खेला था। 2011 वर्ल्ड कप फाइनल में धोनी गंभीर की पारी सबको याद है, पर सेमीफाइनल में पाकिस्तान के खिलाफ सचिन की कुटाई का जिक्र कम होता है। भारत ने sachin tendulkar के दम पर 2011 वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में पाकिस्तान को धूल चटाई थी। उस पूरे मुकाबले में sachin tendulkar के अलावा मिसबाह उल हक अर्धशतक जड़ने वाले एकमात्र बल्लेबाज थे। यह अपने आप में बताने के लिए काफ़ी है कि sachin tendulkar ने किन परिस्थितियों में भारत को फाइनल में पहुंचाया था। अगर सचिन के बल्ले से यह ऐतिहासिक पारी नहीं आती तो शायद हम 2011 विश्व कप का फाइनल भी नहीं खेल पाते। आज हम आपको उस यादगार पारी की अहमियत बताने का प्रयास करेंगे। sachin tendulkar उस मैच में वन मैन आर्मी की तरह खेले थे। तारीख थी 30 मार्च 2011 और जगह I S Bindra stadium, Mohali, Punjab. भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के सामने पाकिस्तानी कप्तान शाहिद अफरीदी की चुनौती थी। स्टेडियम में दोनों देशों के प्रधानमंत्री मौजूद थे। किसी को भी जीत से कम कुछ मंजूर नहीं था। टीम इंडिया ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया। वीरेंद्र सहवाग ने 25 गेंद पर 9 चौकों की मदद से 38 रनों की तेज पारी खेली। सहवाग वहाब रियाज के छठे ओवर की पांचवीं गेंद पर एलबीडब्ल्यू हो गए। फर्स्ट डाउन बल्लेबाजी करने उतरे गौतम गंभीर 32 गेंद खेलकर 27 रन ही बना सके। viratkohli भी 9 रन बनाकर वहाब रियाज का शिकार बन गए। टीम इंडिया का स्कोर 25 ओवर में तीन विकेट के नुकसान पर 141 रन था। इसके बाद sachin tendulkar का साथ निभाने बीच मैदान युवराज सिंह पहुंचे। युवी को पहले ही गेंद पर वहाब रियाज ने क्लीन बोल्ड कर दिया। जिस खिलाड़ी का बल्ला पूरे टूर्नामेंट में अपने शबाब पर था, वो सेमीफाइनल में नाकाम हो गया। पूरे स्टेडियम में मातमी सन्नाटा पसर गया, पर उम्मीद बाकी थी, क्योंकि पाकिस्तान का काल कहे जाने वाले sachin tendulkar ग्राउंड पर थे। सचिन ने 11 चौकों की मदद से पिचासी रनों की शानदार पारी खेली। सचिन जरूर शतक चूक गए, पर उनकी यह बेशकीमती पारी किसी सेंचुरी से कम नहीं थी। ये सचिन के करियर की सर्वश्रेष्ठ पारियों में से एक थी।
अपने करियर के शुरुआत से लेकर आखिर तक पाकिस्तान के खिलाफ जब भी सचिन मैदान पर उतरे, समूचा भारत इस चैंपियन खिलाड़ी के पीछे खड़ा हो गया। सचिन भी बेशुमार उम्मीदों पर खरे उतरे। अंतिम लम्हों में रैना के 36 और धोनी के 25 रनों की बदौलत टीम इंडिया ने निर्धारित 50 ओवर में 9 विकेट के नुकसान पर 260 रन बनाए।
जवाब में पाकिस्तानी टीम उनचास ओवर में 231 रन बनाकर ढेर हो गई। टीम इंडिया ने उनतीस रनों से मुकाबला जीत लिया। आलोचकों का एक वर्ग ऐसा कहता रहा है कि 2011 विश्व कप टीम इंडिया ने sachin tendulkar के लिए जीता, सचिन का इसमें कुछ खास योगदान नहीं था, जबकि हकीकत यह है कि sachin tendulkar ने 2011 विश्व कप में तिरपन की औसत से दो अर्धशतक और दो शतक के साथ भारत के लिए सबसे ज़्यादा चार सौ बयासी रन बनाए थे। पाकिस्तान के खिलाफ अगर sachin tendulkar का बल्ला नहीं चलता तो भारत के लिए 200 रनों का आंकड़ा छूना भी मुश्किल होता। ये जरूर हकीकत है कि अपना छठा विश्व कप खेल रहे सचिन की खातिर पूरी टीम खिताब जीतना चाहती थी, पर लिटिल मास्टर sachin tendulkar ने भी उस जीत में अहम योगदान दिया था। अड़तीस वर्ष की उम्र में जोश और जज्बे के साथ हिंदुस्तान को विश्व विजेता बनने के लिए मास्टर ब्लास्टर sachin tendulkar को सलाम। सचिन की इस शानदार पारी पर अपनी राय जरूर बताएं। क्या भारत इस बार वर्ल्ड कप सेमीफाइनल जीत पाएगा और उस मैच का हीरो कौन होगा?